हिमानी शिवकूरी का जन्म 24 अक्टूबर 1960 को दहरादून उत्तराखंड भारत में हुआ था। शिवकूरी एक प्रमुख भारतिय अभिनेत्री हैं, जो हिंदी फिल्मों, टेलिविशन शो और थेटर में अपने काम के लिए जानी जाती है। उन्होंने 1980 के दशक के अंत में अभिने की शुरुवात की। हिमानी शिवकूरी ने लोगप्रिय टेलिविजन श्रिंखला हमराही में रीमा लागू के रूप में अपनी भूमिका के लिए पहचान हासिल की। शिवकूरी ने एक अभिनेतरी के रूप में अपनी बहुमुकी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए कई बॉलिवुड फिल्मों में काम किया है। उनके कुछ उलेखनिया फिल्म क्रेडित में दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे। परदेश कुछ-कुछ होता है और कभी खुशी कभी गम शामिल है। अपने फिल्मी और टेलिविजन करियर से पहले खिमानी शिवपूरी की थेटर में एक मजबूत प्रिष्ठ भूमी थी। खिमानी शिवपूरी को उनके प्रदर्शन के लिए कई पुरसकार और नामांकन प्राप्त होए है। हिमानी शिवकूरी ने अभिनेता ज्यान शिवकूरी से शादी की है। शिवकूरी विभिन्न सामाजिक पहलों और कारणों में सक्रिय रूप से शामिल है।